नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो UPSI 12 नवंबर के दोस्तों 1st shift का हो चुका है। यहाँ पर 2nd shift में जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सभी अधिकतर क्वेश्चंस को हमने यहाँ पर लिया है। तो देखेंगे सबसे पहला नंबर क्वेश्चन, तो सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है अनुच्छेद जो है 148 यानी कैग से रिलेटेड है, यही क्वेश्चन पूछा था। अब इससे रिलेटेड या फिर कैग पूछा था किस अनुच्छेद में, या फिर पूछा गया था कि जो है अनुच्छेद 148 जो है किस किस इसमें क्या है, तो आपका कैग हो जाएगा। और यहाँ पर आपका जो है सुप्रीम कोर्ट में जजों की संख्या पूछा गया, तो जानते हैं कि एक मुख्य न्यायाधीश और 33 अन्य, तो यहाँ पर 34 राइट आंसर हो जाएगा। अकबर नामा आप जानते हैं कि लेखक कौन है, अबुल फजल आप जानते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोस्तों, आगे भी आ सकता है। आईने अकबरी आप सभी लोग जानते हैं। आत्मजयी किसकी रचना है दोस्तों, तो कुंवर नारायण जी की रचना है। आत्मजयी जो है कुंवर नारायण जी की रचना है। कागजी घोड़े दौड़ाने का मतलब हिंदी से ये है, तो फर्जी काम करना जानते होंगे। यहाँ पर दोस्तों उदाहरण अलंकार का एक दिया था, कैसे कैसे करके है आपका सही, कैसे ऐसे करके आपका दिया रहता है, तो आप पकड़ सकते हैं। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा उदाहरण अलंकार। और रानी केतकी की कहानी जानते हैं, ये रचनाकार कौन है, इंसा अल्लाह खां। और यहाँ पर प्रेमचंद जी की दोस्तों एक अधूरा जो है उपन्यास है मंगलसूत्र, ठीक है, मंगलसूत्र अधूरा उपन्यास यही है, आंसर हो जाएगा मंगलसूत्र। भक्तमाल के कवि दोस्तों नाभादास जी को कहते हैं, नाभादास याद रखिएगा, ये आपका एग्जाम में पूछा गया है। और अगला जो क्वेश्चन है राष्ट्रीय आपातकाल जो दोस्तों जो है 300, दोस्तों आप तीन सौ बावन चार जोड़ देंगे तो आपका आपका छप्पन, फिर चार जोड़ देंगे तो वित्तीय वाला आ जाएगा साठ, तीन सौ साठ। तो ये सब याद रखिएगा, आगे एग्जाम में पूछा जा सकता है। दुर्बोध का अर्थ जानते हैं, दुर्बोध माने कि थोड़ा सा दिक्कत से, कठिनाई से जो है ज्ञान हो, और सुबोध मतलब कि आसानी से हो जाएगा। और मौसम है, मौसम लिख दिया गया क्या है, मौसम कौन कुटिल खलकामी, इसमें दोस्तों आपका वक्रोक्ति अलंकार हो जाएगा। चौराहा में दोस्तों कौन सा समास है, चौराहा में अंक की बात हो रही है, यानी कि यहाँ पर जो है द्विगु समास हो जाएगा, तिराहा चौराहा अंक की जहां बात होगी, ठीक है। अनुच्छेद आपका 81 लोकसभा की संरचना से रिलेटेड है। और अनुच्छेद आप 22 जानते हैं कि जो है गिरफ्तारी के प्रति संरक्षण है। और इसमें जैसे कि अपना वकील रखना, जो है पेश करना मजिस्ट्रेट के सामने, ये सब चीज़ें हैं। नेक्स्ट बात करेंगे अनुच्छेद जो है 136 जो है सर्वोच्च न्यायालय दोस्तों विवेकानुसार जो है वो हस्तक्षेप करता है, उससे रिलेटेड ये है। आपका 300 क में क्या है, तो संपत्ति का अधिकार है, जैसे कि आप जानते हैं संविधान संशोधन के द्वारा दोस्तों हटा करके इसमें जो है 31 से लेकर के 300 क में मतलब अब विधिक जो है अधिकार कर दिया गया, या फिर कहें कि जो है कानूनी अधिकार कर दिया गया, संपत्ति का अधिकार। नेक्स्ट बात करेंगे अब जो है अनुच्छेद 368 में क्या है, जानते हैं संविधान संशोधन होता है, ये आपका संविधान संशोधन 368 में है। राज्यसभा के सदस्य की आयु जानते हैं 30 वर्ष है। और आपका विधा, विधान परिषद का कितना होगा, ये भी आपका सेम है।
एग्जाम में पूछा जा सकता है। लोकसभा का पूछा जाएगा तो याद रखिएगा 25 वर्ष है। राष्ट्रपति का आप जानते हैं 35 वर्ष है, ये सब आपके पूछा जा सकता है। आकस्मिकता निधि दोस्तों किस अनुच्छेद में है आपका? दो सौ सड़सठ में है। और कृतवाच्य दोस्तों किसमें है? इसमें आपका राम किताब पढ़ता है, इसमें देख रहे हैं तो करता है, तो इसलिए आपका राम है, तो यहाँ पर आपका कृतवाच्य हो जाएगा। चलिए और भी क्वेश्चंस देख लेते हैं जो हमारे पास आए हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है घास फूस में कौन सा समास है? घास फूस में यानी दिन रात घास फूस ये सब जानते हैं क्या है, उल्टा सीधा है, मतलब कि यहाँ पर जो है विलोम टाइप का है या लगभग एक जैसे होते हैं, तो ये आपका द्वंद्व समास हो जाएगा। यह किताब किसकी है? इसमें दोस्तों आपका सर्वनामिक विशेषण हो जाएगा। गधे का पर्यायवाची यहाँ पर पूछा गया था, तो खर धूसर इत्यादि ये सब होता है, तो इसी में से कोई होगा, या फिर खर किसका उदाहरण पर्यायवाची है ये पूछा गया होगा। सारंग ले चली सरंग में दोस्तों ये आप जानते हैं सारंग का अलग अलग मीनिंग आ रहा है, मतलब यहाँ पर दोस्तों जो है यमक अलंकार हो जाएगा। कनक नक ते सौ गुनी आप जानते हैं ये भी आता है कई बार, तो ये भी आगे पूछे जाने की संभावना है। हिंदुस्तानी भाषा दोस्तों जानते हैं हिंदी प्लस उर्दू है, तो हिंदुस्तानी आपका हो जाएगा। जंगम का विलोम पूछा था, स्थावर हो जाएगा। जंगम का जो है विलोम हो जाएगा स्थावर, माने एक जगह पर रहने वाला यहाँ पर घूम घूमे लेके लेके घूम सकते हैं, जैसे स्थावर संपत्ति कहते हैं, तो जो है अचल हो जाएगा और आपका जंगम मतलब लेके जा सकते हैं इधर उधर उसके लिए। स्वर्ण सिंह समिति की दोस्तों सिफारिश है ये दोस्तों क्या है इसमें? तो दोस्तों जो है ये आपका बयालीसवां संविधान संशोधन है उन्नीस सौ छिहत्तर, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश। और इससे रिलेटेड और भी आ सकता है आपके एग्जाम में, समितियां हैं जो भी इंपॉर्टेंट पढ़ लीजिएगा। अनुच्छेद 216 आपका उच्च न्यायालय का गठन है, और जो आपका 103वां जो संविधान संशोधन है ये ईडब्ल्यूएस से है, यानी 10% जो है जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं उनके लिए है। दोस्तों यहाँ पर 103वां है, तो 101वां भी पढ़ लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि उसमें जीएसटी है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, आगे आपका है तीन सौ इक्यावन दोस्तों क्या है, ये राजभाषा से रिलेटेड है, उसमें उल्लेख है दोस्तों, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, हिंदी से रिलेटेड है। साथ साथ जो है इकसठवां संविधान संशोधन आप देख रहे हैं, यहाँ पर वोट डालने का अधिकार जो है ये आपका उन्नीस सौ नवासी में वोट डालने का अधिकार 21 वर्ष पहले था, उसको हटा करके जो है 18 वर्ष कर दिया गया, याद रखेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। और एग्जाम में पूछा गया तो आगे भी अगले शिफ्ट में इधर उधर करके या तो सन पूछ ले या तो पूछ ले कि क्या था या ये किस संविधान संशोधन में था। अनुच्छेद आपका 19 जो है स्वतंत्रता का अधिकार है, इसमें छह प्रकार के हैं, तो दोस्तों वाक अभिव्यक्ति आदि जो सब भी प्रेस की स्वतंत्रता ये सब करके क्वेश्चन बन सकता है, तो याद रखेंगे। ये आपका आया था एग्जाम में। आठ डिग्री चैनल है, तो जो भी चैनल्स हैं उसको पढ़ लीजिएगा। मालदीव और भारत को दोस्तों यहाँ पर अलग करता है। माउंट एटना जो है ये इटली का है, याद रखेंगे। चालीसवां दोस्तों जो है यूनेस्को विश्व विरासत स्थल जो है धौलावीरा है, धौलावीरा याद रखेंगे। और शोभा मंडल जो है ये सेल की चेयरमैन है, ये आपका आया था, या फिर ऐसे आया था कि सेल की चेयरमैन कौन है वर्तमान, या फिर शोभा मंडल का आया होगा नाम पहले ही किसकी जो है चेयरमैन है।
नेक्स्ट बात करेंगे नाथुला दर्रा दोस्तों कहाँ पर है, सिक्किम है या फिर सिक्किम में कौन सा ऐसे आया होगा। और कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष जानते हैं कि वीसी बनर्जी यानी वोम केस जो है चंद्र बनर्जी हो जाएंगे। कन्नौज का युद्ध जो है 1540 हुमायूं और अकबर के बीच हुआ था, याद रखेंगे। चलिए और भी क्वेश्चंस देख लेते हैं जो हमारे पास आए हैं। पद्मावत के लेखक, पद्मावत के लेखक जो है मलिक मोहम्मद जायसी, आप जानते हैं पद्मावत के लेखक जो है मलिक मोहम्मद जायसी। और जैसे कि आप जानते हैं कि देखिए कई बार आता है पद्मावत के जो लेखक हैं मलिक मोहम्मद जायसी का नाम आ जाएगा और बोलेगा किस बोली के कवि थे, तो याद रखिएगा ये अवधि के से रिलेटेड है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इससे थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा के भी पूछ सकता है। पूना पैक्ट याद रखेंगे महात्मा गांधी और जो है अंबेडकर जी आपका 24 जो है सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस। और यहाँ पर दोस्तों जो हो जाएगा यूपी का नृत्य यहाँ पर चारकुला आया हुआ था या फिर चारकुला किस जो है प्रदेश का है, तो ये आप याद रखिएगा चारकुला बेसिकली अगर बात करें तो ये जो है मथुरा का है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मथुरा का होली से रिलेटेड ये है। वात्सल्य रचनाओं से किस जो है कवि का संबंध है, तो दोस्तों याद रखेंगे सूरदास जी ने काफ़ी जो है कृष्ण भगवान के जो है बच्चे समझ करके या फिर वात्सलता झलकती है उनके काफ़ी कृतियों में। नेक्स्ट बात करेंगे जनसेवा पोर्टल जो है यूपी का है, उत्तर प्रदेश का, याद रखेंगे ये एग्जाम में पूछा गया है। राष्ट्रीय सूचना आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है, तो यहाँ पर जो है राष्ट्रपति करता है। और याद रखेंगे यहाँ पर जो है मानवाधिकार जो राज्य के जो मानवाधिकार के सदस्य हैं, सदस्यों को दोस्तों हटाता कौन है, तो ये राज्यपाल हटाता है, याद रखेंगे। शांत रस के दोस्तों कवि यहाँ पर कौन हो जाएंगे, कबीर दास जी हो जाएंगे। शांत रस के कवि कबीर दास जी यहाँ पर हो जाएंगे। आईपीसी की धारा है एक सौ उनचास, ये किससे रिलेटेड है भैया, तो ये सामान्य उद्देश्य को अग्रसर दोस्तों जो रहेगा उससे रिलेटेड ये है। अनाम दास जी का पोथा कई बार एग्जाम में आ चुका है और यहाँ पर दोस्तों आपके UPSI Second Shift में पूछा गया है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी जो है इसके राइटर हैं, अनाम दास का पोथा। और चौहत्तरवां संविधान संशोधन में दोस्तों जानते हैं आपका जो है यहाँ पर नगर पालिका से रिलेटेड है, उन्नीस सौ बावन में हुआ है। नेक्स्ट बात करेंगे छः से लेकर चौदह वर्ष के जो बच्चे हैं इनको निःशुल्क शिक्षा निःशुल्क जो शिक्षा का है वो आपका मौलिक अधिकार में है, एक ताल सॉरी इक्कीस के ए में आपको ये मिल जाएगा। अनुच्छेद जो है <clears throat> अट्ठानवे यानी संविधान का दोस्तों यहाँ पर जो है सचिवालय से रिलेटेड आपका अट्ठानवे है, संसद का सचिवालय सॉरी। और नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर संसद का दोस्तों सचिवालय। और नौवां जो है राष्ट्रपति कौन थे, तो यहाँ पर जो है शंकर दयाल शर्मा जी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए और भी देख लेते हैं जो क्वेश्चंस हमारे पास आए हैं। तो थोड़ा सा आपको क्वेश्चन में इधर उधर मिल सकता है, लेकिन क्वेश्चंस लगभग उसी जो है भाग से पूछे गए होंगे क्योंकि ये सभी बच्चों ने बताया है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर जो है ओम प्रकाश बनाम जो है आपका भारत जो है ये कौन से किससे रिलेटेड है, ये भूमि संबंधित था। और यहाँ पर केशवानंद भारती का आप जानते हैं उन्नीस सौ तिहत्तर है। यहीं पर दोस्तों मैं बता चुका हूँ पहले शिफ्ट में कि यहीं पर जो है मूल ढांचा जैसा शब्द यहाँ पर गढ़ा गया, या फिर आप तेरह जो है जज यहाँ पर थे और सात और छः से पास हुआ था, याद रखेंगे ये सब। और जो है रसराज दोस्तों इसके रचयिता कौन है, तो देखिए मतीराम है। और यहाँ पर जो है रसराज और जो है ललित ललाभ दोस्तों जो है इसके रचयिता है, तो ये भी ललित ललाभ भी आ सकता है, याद रखेंगे। और अनुच्छेद जो है सत्रह किससे रिलेटेड है, अस्पृश्यता का अंत मने छुआछूत वाला है ये। और 2018 का ज्ञानपीठ जानते हैं अवार्ड किसको मिला है, अमिताभ घोष जी को, अंग्रेजी का पहला। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर जो बावनवा संविधान सॉरी बानवे जो है, बानवेवा संविधान संशोधन जो है ये दो हज़ार तीन में दोस्तों हुआ था, याद रखेंगे। यमुना में कौन सी संज्ञा हो जाएगी, हिंदी का है ये, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। आईपीसी की धारा दोस्तों दो सौ पंचानवे जो है धर्म से संबंधित अपराध से रिलेटेड ये है। और मिठाई किस प्रकार की संज्ञा है, मिठाई दोस्तों जो है जातिवाचक है, मिठाई जो है ये जातिवाचक दोस्तों आपका संज्ञा हो जाएगा। मिठास जो है ये भाववाचक होता है, ठीक है, मिठास समझ लीजिएगा, आगे आएगा एग्जाम में जरूर। तो यहाँ पर दोस्तों टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले तो जो है सचिन तेंदुलकर आप जानते हैं, पंद्रह हजार जो है नौ सौ इक्कीस के लगभग में इन्होंने रन बनाए हैं। और जो है घरेलू हिंसा प्रतिषेध अधिनियम 2005 में है, आप जानते हैं। अनुच्छेद जो है एक सौ सैंतीस, एक सेकेंड, एक सौ सैंतीस जो है सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित है। और अनुच्छेद जो है संशोधन, सॉरी संविधान संशोधन अभी हम बात कर ही रहे थे 101 का, तो जीएसटी आ गया एक, ये लागू याद रखिएगा एक जुलाई 2017। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर जो है अनुच्छेद इक्यावन, अनुच्छेद इक्यावन अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देता है, जानते हैं ये। आ, विटामिन जो है ए का नाम रेटिनॉल, रथ एक टॉफी मैंने याद करवाया था आप सभी लोगों को। और आपका 124 जो न्यायाधीशों की नियुक्ति से रिलेटेड है। आपका अनुच्छेद जो है छियासी जो है राष्ट्रपति के पास जो है दोनों सदनों को सूचना भेजने का जो है वो अधिकार ये है। नेक्स्ट बात करेंगे श्रद्धा, श्र जो है दोस्तों ये शब्द में दोस्तों शब्दकोश में आ, किसके पहले आएगा दोस्तों, तो सौ से, ये वाले सौ से पहले आएगा। साथ ही साथ क्वेश्चन पूछा गया था भारतीय मस्तिष्क अनुसंधान जो है अनुसंधान या ये यहाँ पर लिखा गया थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, अनुसंधान केंद्र जो है ये कहाँ पर है, तो याद रखिएगा गुड़गांव में ये है। और नेपोलियन में दोस्तों कौन सी यहाँ पर जो है संज्ञा हो जाएगी, तो व्यक्तिवाचक हो जाएगा। मौलिक कर्तव्य आप जानते हैं कि यहाँ पर जो है इक्या इक्यावन का ए हो जाएगा। और कौन आ, किस देश से लिया गया एग्जाम में पूछा जाता है, तो रूस याद रखेंगे या फिर सोवियत संघ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों जितने हो सके उतने क्वेश्चंस हमने इस जो है वीडियो में, छोटे से वीडियो में जल्दीबाजी में आप सभी लोगों को देने का प्रयास किया है। लेकिन दोस्तों ये है कि जो भी हम क्वेश्चन दे रहे हैं ऑथेंटिक है और ऐसे क्वेश्चन जो है एग्जाम में आपके पूछे जा सकते हैं अगले शिफ्ट में भी। तो जो भी हम बता रहे हैं उससे रिलेटेड चीज़ें आप सर्च जरूर से जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी बन सकते हैं। तो आशा करते हैं वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और ऐसे ही रिव्यू देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। हमारे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Like and share.